साथियों, जो लोग दलितों को हरिजन कहते थे, साथियों, जो लोग दलितों को मारने पीटने की बात करते हैं, छुआछूत उनके साथ करते हैं, भेदभाव करते हैं, और अब उनके नेताओं के साथ भेदभाव होने लगा है। आज फिर मुद्दा उठ रहा है कि आखिर मायावती जी चुनाव क्यों लड़ रही हैं। जब मायावती जी के समाज के दलितों का वोट मुझे मिल रहा है और मायावती जी सिर्फ और सिर्फ वोट काटने के लिए चुनाव लड़ रही हैं, तो वो चुनाव ना लड़ें। आज की खास विषय है जिस पर बातचीत करेंगे, और कई ऐसे राज्य हैं जहां पर ये जो लोग कह रहे हैं मायावती जी चुनाव ना लड़ें, उस राज्य में इन लोगों का कैसा परफॉर्मेंस है आज आपको बताएंगे। उससे ये अंदाज़ा लग जाएगा कि मायावती जी से बेहतर कोई नहीं है। तो आज इन तमाम खबरों पर बातचीत करेंगे। लेकिन लालू प्रसाद यादव ने बताया कि इस देश के अट्ठासी परसेंट लोगों का संसाधन महज पंद्रह परसेंट लोग पा रहे हैं। तो ये बारह से पंद्रह परसेंट जो लोग हैं अट्ठासी परसेंट लोगों पर कब्जा कर रखे हैं। आज जिस तरह से नरेंद्र मोदी के शासनकाल में कुछ ही लोगों का जो कमाई है वो बढ़ा है, जो संपत्ति है वो बढ़ा है। इस वीडियो में वो तमाम खबरें आज हम बताएंगे। और सोचिए, ये खुशखबरी ये है कि जो अग्निवीर सेना थी उसका नाम बदल दिया गया है और जो उसकी समय थी वो भी बदल दिया गया है और जो उसका पेमेंट था, पैसा था, उसको भी डबल कर दिया गया है। इस वीडियो में वो तमाम खबर पर हम बातचीत करेंगे। और सोचिए, कर्नाटक और असम, कई ऐसे राज्य हैं जहां पर डीजल पेट्रोल के दाम महंगे हो गए और उस राज्य में कांग्रेस पार्टी की सरकार है। तो इस पर हम बातचीत भी करेंगे। और तमाम कांग्रेसी नेता बहन मायावती जी को ट्रोल कर रहे हैं कि वो ना होती तो चुनाव हम जीतते। तो कई ऐसे राज्य का आपके सामने लिस्ट रखेंगे और आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कांग्रेस पार्टी चुनाव तब भी नहीं जीत पाएगी अगर भाजपा और कई अन्य पार्टियां इनसे समर्थन कर ले तब भी। जब तक बीएसपी को साथ में गठबंधन में नहीं लेंगे तब तक नहीं जीत पाएंगे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और इन तमाम खबरों पर नज़र डालते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं Deshi psb vlog. साथियों, अब बात करते हैं सन दो हज़ार तेईस की, जब इंडिया अलायंस बनने की समय आया था। नीतीश कुमार मायावती जी से मिलने की बात करते हैं। रामगोपाल यादव, Akhilesh Yadav कहते हैं कि मैं इंडिया अलायंस से चुनाव नहीं लड़ूंगा यदि मायावती जी इस इंडिया अलायंस में शामिल होती हैं। आप कल्पना नहीं कर सकते कि मायावती जी के पास जो लोग गए हैं वो निराश होकर नहीं आए हैं। मायावती जी ने उन लोगों के साथ गठबंधन किया जिन लोगों से बहुत पुरानी दुश्मनी थी, अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव से। तो ये इंडिया अलायंस में क्यों नहीं शामिल होती? लेकिन इंडिया अलायंस में बहन जी को शामिल नहीं किया गया। इसके पीछे का कुछ सबूत मेरे पास है जो मैं आपको बताऊंगा और उस सबूत को आपके सामने रखूंगा।
और इल्ज़ाम अब ये लगाते हैं ये लोग कि bahujan समाज पार्टी की वजह से चुनाव हम हार चुके हैं। आप इस बात की कल्पना नहीं कर सकते कि दलित पिछड़े आदिवासी को स्कूल में यदि पढ़ने का मौका मिल जाए और वो गलती से पास हो जाएं या इन लोगों के आ, डर से वो पढ़ाई ज़्यादा कर लें और पास हो जाएं, तो इन लोगों का एक ही नारा रहता है कि अगर ये दलित पिछड़े आदिवासी के बच्चे नहीं पढ़ रहे होते तो हमारे बच्चे पास हो जाते। और आज वही बचकाना हरकत ये इंडिया अलायंस वाले कर रहे हैं। मुझे मजबूरी में यह सब बोलना पड़ रहा है, नहीं तो मैं सिर्फ सत्ता से सवाल पूछता हूँ। लेकिन मैं आज कई दिनों से देख रहा हूँ कि bahujan समाज पार्टी को, प्रकाश अंबेडकर जी के पार्टी को ये लोग घसीट रहे हैं बार बार। अपने चुनाव हारने की वजह से इन लोगों को ये बता रहे हैं कि आपकी वजह से हम चुनाव हारे हैं। अन्यथा मैं इन लोगों के सवालों का जवाब भी नहीं देता। मैं सीधा सत्ता से सवाल पूछता हूं और सवाल दलित पिछड़े आदिवासियों के हित में पूछता हूं। आप इस बात की कल्पना नहीं कर सकते कि कांग्रेस पार्टी के तमाम IT cell हैं। IT cell का मतलब हुआ कि उसकी तारीफ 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 सिर्फ ट्विटर पर, फेसबुक पर, जगह जगह पर उनके पोस्ट को डालकर तारीफ किया जाए। निन्यानवे सीट पूरे देश में कांग्रेस पार्टी ने जीता है। छियालीस सीट पर थे, निन्यानवे सीट पर आ चुके हैं। तो ये बढ़त नहीं तो फिर क्या है। अब बात करते हैं मायावती जी की। मायावती जी पिछड़े समाज, अति पिछड़े समाज, दलितों का, मुसलमानों का, महिलाओं का, सबका सम्मान करती हैं। संविधान को सबसे बड़ा दर्जा देती हैं और संविधान में सभी जाति धर्मों का उल्लेख है और उन्हें सम्मान देने का काम संविधान कर रहा है। तो मायावती जी को ये लोग कह रहे हैं चुनाव क्यों लड़ रही हैं आप, जबकि आपके समाज का वोट हमारे पीडीए परिवार को मिल रहा है, इंडिया अलायंस के इंडिया अलायंस के परिवार को मिल रहा है, तो मायावती जी चुनाव क्यों लड़ रही हो? दोस्तों, मायावती जी चुनाव लड़ें या ना लड़ें, लेकिन जो कांग्रेस पार्टी के इतिहास को पढ़ा है, जानता है, वो मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस पार्टी को अपना वोट कर देगा। ये मैं बहुत दावे के साथ कह रहा हूँ। गांधी जी ने हरजन कहा, हरजन दलितों को कहा। ये हरजन का मतलब गाली देना होता है। आप इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। और आज उन्हीं के वंशज मायावती जी को कह रहे हैं कि चुनाव आप मत लड़िए। सोचिए, संविधान का डर दिखाते हैं लोग कि संविधान खतरे में है, तो असला डर इन्हीं लोगों के पास है कि मायावती जी को जो संविधान में चुनाव लड़ने का अधिकार है, वो लोग कह रहे हैं कि तुम चुनाव मत लड़ो, मतलब संविधान को खतरे में डालने का काम यही लोग कर रहे हैं। आपको आज तमाम ऐसे सबूत हम आपको बताएंगे।
सोचिए, कांग्रेस और सपाई जो यूपी में अपनी हार का जिम्मेदारी बसपा को बता रहे हैं, उसका अन्य राज्यों में शानदार प्रदर्शन देख लीजिए। गुजरात में कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ती है और एक सीट पाती है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, दिल्ली, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, ऐसे तमाम राज्य जहां पर जीरो पर आउट हो जाती है। उड़ीसा में एक सीट, आसाम में तीन सीट, छत्तीसगढ़ में एक सीट, जम्मू में जीरो सीट पर आउट और बिहार में नौ सीट, मिजोरम में जीरो, लद्दाख में जीरो, त्रिपुरा में जीरो, अंडमान निकोबार में जीरो, दादर नगर हवेली में जीरो। तो ऐसे तमाम राज्य जहां पर ये कांग्रेस पार्टी का लिस्ट है बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, सब जगह जीरो पाई है। और अगर बसपा न होती वहां पर तो ये आगे कुछ भी लगा सकते थे, एक दो या दो तीन जो भी लगाना था लगा सकते थे, मतलब चालीस पचास सीट हर राज्य में जीत लेते। जहाँ पर दस सीट है वहाँ पर तब भी पचास सीट जीत जाते, क्योंकि वहाँ पर bahujan समाज पार्टी चुनाव नहीं लड़ रही होती। तो अब सोचिए, इनकी मानसिकता सोचिए, इतने राज्यों में इनका ऐसा परफॉर्मेंस है कि खाते तक नहीं खुले हैं और वहाँ पर ये इल्ज़ाम किस पार्टी पर लगा दें। तो ये दलितों पर आरोप लगा सकते हैं, बीजेपी पर आरोप नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि बीजेपी इनके सामने थी। अब ये कभी नहीं कहेंगे कि बीजेपी ना होती तो हम चुनाव जीत जाते। मैं बहुत मजबूरी में इनके खिलाफ वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि लगातार ये bahujan समाज पार्टी को घेर रहे हैं और bahujan समाज पार्टी ने कभी ऐसा काम नहीं किया कि दलित, पिछड़े, अति पिछड़े, सामान्य वर्ग, गरीब लोग को सर झुकाना पड़ जाए। bahujan समाज पार्टी से वही लोग डरते हैं जो लोग अपराधी होते हैं। आगे खबर की ओर चलते हैं और आपको बता दें, सुप्रिया श्रीनेत जी थी, इन्होंने ही कहा था कि प्रकाश अंबेडकर जी और मायावती जी चुनाव न लड़ें और कांग्रेस पार्टी तब जीत जाएगी। लालू प्रसाद यादव ने कहा कि रिपोर्ट के अनुसार उच्च जातियों के पास देश की कुल संपत्ति अट्ठासी परसेंट पॉइंट चार परसेंट हिस्सा है, जबकि ओबीसी के पास नौ पॉइंट जीरो परसेंट हिस्सा है और अनुसूचित जाति और जनजाति के पास दो पॉइंट छः परसेंट हिस्सा है। लालू प्रसाद यादव जी का यह कहना है। तो ये सबसे बड़ी खबर है। और एमपी में सोचिए ग्यारह मुसलमानों के घर गिरा दिए जाते हैं, कांग्रेस पार्टी नहीं बोलती है, समाजवादी पार्टी उप तक नहीं करती है। और आप इस बात की कल्पना नहीं कर सकते कि वो मुसलमान समाज लगातार कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के लिए अपने जान को भी न्यौछावर करने की तैयारी कर रहता है। एमपी के मंडला में ग्यारह मुसलमान परिवारों के घर को केवल इसलिए बुलडोजर कर दिया गया क्योंकि उनके घरों पे बीफ रखने का आरोप लगा था। एससी को इस घटना का तत्काल संज्ञान लेना चाहिए और सरकारों द्वारा बुलडोजर के प्रयोग पर स्टॉप जारी करना चाहिए, उसे रोकना चाहिए। तो ये तमाम मुसलमान भाई सिर्फ इसलिए फंस रहे हैं क्योंकि उनके घरों पर अगर बकरे का गोश्त मिल जाता है कब तब भी उन्हें बीफ का इल्ज़ाम लगाया जाता है। जो चुनाव लड़ रही थी इंडिया गठबंधन की, वो उप तक नहीं बोलती है मुसलमानों के प्रति और लगातार हमले पर हमला मुसलमानों पर होता रहता है। तो इन्हें बोलना चाहिए कम से कम। और बड़ी खबर की बात करें तो कर्नाटक में कांग्रेस शासित राज्य है और यहाँ पर जो पेट्रोल डीजल के दाम हैं वो एक सौ दो रुपये पॉइंट छियासी पैसे, तेलंगाना में एक सौ सात रुपये पॉइंट इकतालीस पैसे और तमिलनाडु में सौ रुपये पॉइंट पचहत्तर पैसे हैं। तो ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पर कांग्रेस शासित राज्य है और यहाँ पर दाम बढ़ रहे हैं। और सबसे बड़ी खबर, केंद्र सरकार का अहम फैसला, जो ये अग्निवीर योजना बनाई गई थी उसका नाम बदल दिया गया है और उसका नाम बदलने के बाद उस नौकरी का जो समय सीमा था उसको बढ़ा दिया गया है, जो पैसे थे उसको भी बढ़ा दिए गए हैं। केंद्र में गठबंधन की सरकार है, भाजपा पूर्ण बहुमत नहीं ला पाई है, इस वजह से उन्हें अब खुद के द्वारा लिए गए फैसले बदलने पड़ रहे हैं। अब देश में मजबूत विपक्ष है, तानाशाही को रोकने के लिए केंद्र की मोदी सरकार ने अग्निवीर योजना का नाम बदलने के साथ साथ इसकी समय सीमा भी बढ़ा दी है। खबर यह भी है कि अग्निवीर योजना का नाम बदलकर सैनिक सम्मान स्कीम कर दिया गया है और नौकरी चार साल के बजाय सात साल कर दिया गया है। बाईस लाख रुपए की जगह इकतालीस लाख रुपए कर दिए जाएंगे। तो ये सबसे बड़ी खबर है और विपक्ष मजबूत है और विपक्ष कुछ भी करा सकता है। मैं कांग्रेस पार्टी के नीतियों के खिलाफ हूँ, राहुल गांधी के खिलाफ नहीं हूँ, माननीय सोनिया गांधी के खिलाफ नहीं हूँ, Akhilesh Yadav ji के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो इन लोगों की नीतियाँ हैं कि दलितों को ऊपर ना आने दो, दलितों की पार्टियां आगे ना बढ़ने दो, मैं उसके खिलाफ हूँ। दलितों को हर एक चीज़ में भागीदारी मिलनी चाहिए, फिर चाहे वो इस देश का एक छोटा सा तिनका क्यों ना हो। मायावती जी चुनाव न लड़ें तो ये सारे लोग चुनाव जीत जाएंगे, इनकी गलत फहमी है। अगर इंडिया गठबंधन में मायावती जी को शामिल कर लिए होते तो आज इनको ये कहना नहीं पड़ता। बाकी आप लोग की क्या राय है, क्या सुझाव है, ज़रूर दीजिएगा। जय भीम, नमो बुद्धाय।